मज़ते दोस्तों विलकम बेक माई चैनल लेटेस नियूज तो लेटेस नियूज में आप सोभी का सोगत है तो फाइनली जितने भी स्टुडेंट को CSIR के लिए एक्जाम देना है तो फाइनली आज की डेट में कुछ ऐसी अपडेट आ रही है जिसको देखके लगाइस लग रहा है कि आपका एक्जाम पोस्पोन हो सकता है तो ऐसी क्या है अपडेट सब कुछ आपको इस विडियो में डीटेल से और कम्प्लेटी लाइप प्रूब बताजाएगा तो आप विडियो को स्कीब परके मत देखना हर एक पार्ट आपके लिए बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट होने वाला है तो चलिए गाइस मैंदरी के स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले गाईस आप स्कीन पर देख पाएंगे कि CSIR ने अपने ओफिसल वेबसाइट पर आपका जो एक्जाम डेट है उसको जारी कर दिया है तो गाइस ऐसे मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ कि आपका एक्जाम पोस्पन हो सकता है यहाँ पर आपको यह भी बता जा रहा है कि the candidate can download the year admit card for the said examination subject wise from the NTA website यहाँ पर CSIR date 909.18 and using the year application number and date of birth तो गाइस आप यहाँ से अपने admit card को download भी कर सकते हो बड़ गाइस में आप आपको बता दू कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि आपका exam date पोस्पन हो सकता है तो चले गाइस इस पर एक बार नज़र डाल लेते हैं तो गाइस यहाँ पर इसकिन पर देख पाएंगे 11 September 2022 के डेट में एक NTA UGC Net के लिए एक official notice जारी किया गया था इस notice में आपको बता गया था कि जो इनका admit card है और 13 September 2, 16 September तर आपके display हो जाएगा और आप सब download कर पाएंगे उसके बाद गाइस आपका जब admit card नहीं आ पाया तो 13 September को फिर से NTA ने एक official notice जारी किया और उस notice में गाइस आपको यहाँ पर बताया भी जा रहा है यहाँ पर subject भी दिया गया था और जो आपका admit card है गाइस यहाँ आप आप देख पाएंगे कि admit card will be displayed on 16 September 2022 तो concern candidate on UGC net website तो guys आप जो इनका admit card है वो 16 September को आने वाला है और guys यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ यहाँ पर आपको इस स्कीन पर दिख रहा होगा ना कि the notification regarding intimation for alertment of examination city and for downloading for admit card for remaining subject will be displayed on NTA website and due to courses candidates are advised to visit NTA website तो guys यहाँ पर जो भी इनको बता जाला कि यह लगातार अपनी website पर visit करते रहें तो guys आपका exam date पहले क्या बोला जा रहा था कि जो इनका exam date है 13.16 September के बीच में आ जाएगा but guys एक next notice में इनका exam date भी है guys इस notice कि आप पढ़ेंगे ना इस notice को तो इस notice में आपका exam date है 20 September से start होने वाला था but guys आप क्या हुआ है इनके exam date में changes भी कर दिया गया है इस notice में आप basically देख सकते हो इस notice में आपको बला जा रहा है जो इनका exam date है वो basically change हो चुका है तो guys आप यहाँ पर देखी क्या है कि मतलब कि इनके exam में changes हो चुका है युकि इनका नेट भी जारी कर दिया गया था और admit card भी अभी तक नहीं आ पाया है तो guys अब जहां तक लग रहा है कि इसको देखकर UGC net b, sorry CSI net b ऐसा कर सकता है इसकी possibility बहुत कम है और बहुत से ऐसे भी चैनल से जो आपको rumors फैला रहा है कि आपका exam date हो change होने वाला है तो guys आपका exam date हो same ही होने वाला है बढ़ जहां तक UGC net में ऐसा हो रहा है तो same CSI and UGC net में भी हो सकता है इसका कोई अभी तक chance guys इसका 0% है इसलिए आप सब तयारी बहुत तेजी से करना तो और गाईस सेनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बिलाइक को प्रेस कर लेना कोई questions हो तो comment करके comment कर देना ताकि मैं